हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल में। आज के वीडियो में हम देखेंगे data mining and data warehousing subject के मल्टी चॉइस क्वेश्चंस, जिन्हें हम MCQ टाइप क्वेश्चंस भी कहते हैं या ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस भी कहते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए ताकि न्यू वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। यदि आपने data mining and data warehouse subjects के वीडियो नहीं देखे हैं, थ्योरी वीडियोस नहीं देखे हैं, तो आप चैनल पर जाकर प्लेलिस्ट पे क्लिक करेंगे और वहां से आपको data mining and data warehouse की कंप्लीट वीडियो सीरीज़ के वीडियोस मिल जाएंगे। साथ ही इस वीडियो में हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में data mining and data warehouse subject की लिंक दे देंगे, तो इससे भी आप देख सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं data mining and data warehouse का part 1 MCQ. तो इस टाइप के MCQ UGC NET exam में भी आते हैं, आपके जो यूनिवर्सिटी कॉलेज लेवल के एग्ज़ाम होते हैं उसमें भी आते हैं। तो यहाँ पर एक चीज़ और ऐड करूँगा, यदि आप अच्छे से जो आपका data mining सब्जेक्ट है, यदि थ्योरी आपको अच्छे से क्लियर है तो आप MCQ क्वेश्चन बहुत आसान तरीके से यहाँ पर सॉल्व कर सकते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन है, what is definition of data mining? तो ए ऑप्शन है data mining is the process और to mining relevant knowledge from large amount of data. B option है data mining is the process to mining relevant knowledge from small amount of data. C option है data mining is the process to mining relevant knowledge from large amount of data. D option है data mining is the process to mining relevant knowledge from small amount of data. And E option है नन ऑफ the above. तो यदि आपका थ्योरी कॉन्सेप्ट क्लियर है तो आपने पढ़ा होगा कि data mining का जो फर्स्ट ऑप्शन है, जिसको हमने बोल्ड टेक्स्ट में यहाँ पर दिया हुआ है, तो इसमें आप देख सकते हैं कि data mining is the process to mining relevant और useful knowledge from large amount of data. तो यहाँ पर ए ऑप्शन यहाँ पर राइट ऑप्शन है। सेकंड क्वेश्चन देखते हैं, what is the full form of KDD? तो ए ऑप्शन है knowledge discovery from database, B option है knowledge discovery from data, C option है knowledge discovery from data mining, D option है knowledge discovery from data warehouse and E option है नन ऑफ the above. तो यहाँ पर आप फाइव ऑप्शंस, कुछ एग्जाम्स में फोर ऑप्शंस भी आते हैं, कुछ आजकल फाइव ऑप्शंस भी आने लगे हैं। तो ये कोई मैटर नहीं रखता है फोर ऑप्शन, फाइव ऑप्शन या टेन ऑप्शंस। आने वाले समय में टेन ऑप्शंस भी आएंगे, लेकिन ये कोई मैटर नहीं करेगा। यदि आपको थ्योरी का अच्छा खासा नॉलेज है तो आपको दस ऑप्शंस भी दिए जाएंगे, फिर आप फिर भी आप दस ऑप्शंस में से राइट ऑप्शन आप इस आसानी से चूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन है, करेक्ट आंसर है knowledge discovery from data.
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, the correct sequence of KDD process steps. यहाँ पर नॉलेज डिस्कवरी फ्रॉम डेटा के जो स्टेप्स होते हैं उसमें करेक्ट ऑप्शन आपको देखना है। तो इस टाइप के क्वेश्चन में काफ़ी कंफ्यूजन वाले ऑप्शन दिए रहते हैं। जैसे पहला ऑप्शन है data cleaning, data integration, data selection, data mining, data transformation, pattern evaluation and knowledge presentation. तो जो केडीडी प्रोसेस स्टेप्स होते हैं उनमें ये सारे स्टेप्स दिए रहते हैं। तो इन स्टेप्स को आपको सीक्वेंसली किस सीक्वेंस में केडीडी प्रोसेस में स्टेप्स होते हैं वो आपको पहचानना है या करेक्ट ऑप्शन आपको चूज करना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो बोल्ड कलर से जो डी ऑप्शन है ये राइट ऑप्शन है, करेक्ट ऑप्शन है, करेक्ट आंसर है। Data cleaning, data integration, then data selection करते हैं, देन डेटा ट्रांसफॉर्मेशन करते हैं, देन data mining लगाते हैं, कोई भी टेक्निक या कोई एल्गोरिथम लगाते हैं। उसके बाद हम पैटर्न एवेल्युएट करते हैं, जो भी पैटर्न हमें अचीव होते हैं या अचीव होते हैं, उसके बाद हम उस पैटर्न को एज अ नॉलेज रिप्रेजेंट करते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ ऑप्शंस में data cleaning, data integration, data selection तक आ, तीन ऑप्शंस कॉमन हैं। तो इस तरह से आपको कंफ्यूज करने के लिए स्टार्टिंग के जो ऑप्शंस हैं वो कॉमन रखते हैं, बाद में फिर एक दो ऑप्शन यहाँ वहाँ आगे पीछे कर देते हैं। तो इससे आपको कंफ्यूजन क्रिएट होता है और यही जो एग्ज़ाम कंडक्ट करवाते हैं वो यही चाहते हैं कि स्टूडेंट को कंफ्यूजन क्रिएट हो। तो जिनको यदि प्रॉपर नॉलेज है थ्योरी सब्जेक्ट का तो उन उनके लिए ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर है, what kind of data can be mined. First option है डेटाबेस डेटा या जैसे हम रिलेशनल डेटा कहते हैं। सेकंड ऑप्शन है data warehouse, सी ऑप्शन है ट्रांजैक्शनल डेटा, डी ऑप्शन है all of the above and E option है नन ऑफ द अबव. तो यहाँ पर देख सकते हैं कि जो data mining में हम बहुत सारे डेटा को हम माइनिंग कर सकते हैं, तो उसमें डेटाबेस भी माइन कर सकते हैं, data warehouse भी माइनिंग कर सकते हैं, ट्रांजैक्शन डेटा भी। तो इसमें ऑल ऑफ द अबव का ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, what kind of patterns can be mined. तो ए ऑप्शन है class concept description, characterization and discrimination, B option है mining frequent pattern association and correlation, C option है classification and regression for prediction analysis and D option है clustering analysis and E option है ऑल ऑफ द अबव. तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये सारे जो चारों ऑप्शन है, ये सारे ऑप्शंस जो पैटर्न है वो data mining में माइनिंग करते हैं, तो इसलिए इस जो ई ऑप्शन है वो ऑल ऑफ द अबव ये वाला करेक्ट ऑप्शन है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, which is not part of data pre processing. तो डेटा इंटीग्रेशन है पहला ऑप्शन, दूसरा है डेटा क्लीनिंग, तीसरा है डेटा एनालिसिस, चौथा है डेटा रिडक्शन एंड फिफ्थ है डेटा ट्रांसफॉर्मेशन। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि डेटा प्री प्रोसेसिंग यदि आपने अच्छे से थ्योरी पढ़ी होगी तो उसमें डेटा एनालिसिस वाला जो है आ, कोई टर्म या कोई यूज़ नहीं होता डेटा प्री प्रोसेसिंग में, तो ये वाला ऑप्शन यहाँ पे यूज़ नहीं होता, तो ये वाला ऑप्शन करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है the O L T P full form is. तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ओ एल टी पी का फुल फॉर्म होता है ऑनलाइन ट्रांजैक्शनल प्रोसेसिंग। तो यहाँ पे जो बोल्ड कलर से टेक्स्ट है वो करेक्ट ऑप्शन है। नेक्स्ट है the O L A P full form. तो ओ एल ई पी का फुल फॉर्म होता है ऑनलाइन एनालिटिकल प्रोसेसिंग। तो इस तरह से आपको कंफ्यूज किया जाता है, ऑनलाइन एनालिसिस प्रोसेस दे देंगे, ऑफलाइन एनालिटिकल प्रोसेस ऑप्शन दिया रहेगा, online average processing, online analytical processing, offline analysis. तो बहुत सारे ऑप्शन ऑफलाइन ऑनलाइन इस तरह से आपको कंफ्यूजन क्रिएट करने के लिए ही कुछ ऑप्शंस दिए रहते हैं, लेकिन आपको अच्छे से सब्जेक्ट का नॉलेज है तो नो डाउट आप कंफ्यूज नहीं होंगे और आप करेक्ट ऑप्शन आसानी से चूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन डी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फुल फॉर्म ऑफ ETL। तो ETL एक टूल होता है जिसमें हम डेटा फीड करते हैं और उसमें डेटा को एनालिसिस करते हैं अलग अलग तरीक़ों से। तो यहाँ पर ETL का फुल फॉर्म फर्स्ट ऑप्शन है execution tool and linking, second option है extraction transformation and loading, C option है extraction transfer and loading, D option है extraction transition and loading and E option है नन ऑफ द अबव. तो यहाँ पर अलग अलग ऑप्शंस दिए हुए हैं, तो यदि आपको ETL का फुल फॉर्म पढ़ा है तो आप राइट ऑप्शन चूज कर सकते हैं। इसका बी ऑप्शन है extraction transformation and loading. Next question देखते हैं, a database schema consist of set of dash dash and dash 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 between them. तो यहाँ पर आपको दो ऑप्शन चूज करने हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि पहला ऑप्शन दिया हुआ एंटिटीज एट्रीब्यूट, दूसरा ऑप्शन है, हर ऑप्शन में दो ऑप्शन दिए हुए हैं, एट्रीब्यूट रिलेशनशिप, सी ऑप्शन है टपल्स एट्रीब्यूट्स, डी ऑप्शन है row columns and E option है एंटिटीज रिलेशन। तो आप देख सकते हैं जो स्कीमा होती है, स्कीमा में एंटिटीज और रिलेशनशिप के बीच रिलेशनशिप को शो करता है स्कीमा। तो यहाँ पर एंटिटीज आएगा पहले में, सेट ऑफ एंटिटीज, और द सेकंड ऑप्शन आएगा रिलेशनशिप, क्योंकि सारे एंटिटीज के बीच में रिलेशनशिप शो करते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, आप star schema consist a large single dash dash and a set of smaller dash dash entities. तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो ए ऑप्शन है वो करेक्ट ऑप्शन है, क्योंकि इसमें एक लार्ज सिंगल फाइल, एक फैक्ट फाइल, फैक्ट टेबल रहती है स्कीमा में, और जो स्मॉल टेबल्स होती हैं उनको डायमेंशन टेबल कहते हैं। तो फैक्ट टेबल में जो जो रिकॉर्ड होते हैं वो एज अ फॉरेन की रहते हैं, और हर एक फॉरेन की ये स्मॉलर जो डायमेंशन टेबल है उससे एसोसिएट रहती है, लिंक रहती है, और हर एक हर एक डायमेंशन टेबल एक प्राइमरी की को मीन्स रखती है। तो इस तरह से फैक्ट टेबल डायमेंशन टेबल से एसोसिएट रहती है। तो सिंगल फैक्ट टेबल रहेगी और बहुत सारी डायमेंशन टेबल्स रहेंगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, fact constellation schema also known is. तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो करेक्ट ऑप्शन है गैलेक्सी स्कीमा, इसको गैलेक्सी स्कीमा नाम से भी जानते हैं या फैक्ट कॉन्स्टलेशन भी कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, a slice operation select dash dash of the given cube. तो यहाँ पे स्लाइस का मतलब है कि जैसे पोटैटो की आप स्लाइस काटते हैं, तो सिमिलरली यहाँ पे स्लाइस ऑपरेशन किस तरह से परफॉर्म होता है, क्या सेलेक्ट करता है। तो यहाँ पे स्लाइस ऑपरेशन वन डायमेंशन के डेटा को सिलेक्ट करता है। तो यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस दिए हुए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है 14, support and confidence is used in. तो सपोर्ट एंड कॉन्फिडेंस कहाँ पर यूज़ किया जाता है? तो सपोर्ट एंड कॉन्फिडेंस क्लस्टर में यूज़ किया जाता है, डिसीजन ट्री में, association rule, classification and all all of the above. तो यहाँ पर आप देख सकते हैं support and confidence association rule में यूज़ किया जाता है। तो यदि आप थ्योरी अच्छे से पढ़ लेंगे तो आपको काफ़ी आसानी से आप करेक्ट ऑप्शन चूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, a priori algorithm find out. A priori algorithm आपने पढ़ा होगा थ्योरी में कि फ्रिक्वेंट आइटम सेट्स को फाइंड आउट करते हैं ए प्रायरी एल्गोरिथम में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, a priori algorithm proposed by R Agrawal and R Srikant in in which year proposed? In 1994 में प्रपोज्ड हुई थी अप्रायरी एल्गोरिथम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which technique algorithm improving the efficiency of a priori algorithm. तो ए प्रायरी एल्गोरिथम की एफिशिएंसी कौन कौन सी टेक्निक्स के थ्रू इम्प्रूव की जा सकते हैं? तो यहाँ पर आप देख सकते हैं hash based techniques, transaction reduction, dynamic item set counting, none of the above and all of the. तो यहाँ पर जो टेक्निक्स दी हुई हैं सारी टेक्निक्स ए प्रायरी एल्गोरिथम को इम्प्रूव करती हैं। यहाँ पर all of the above option correct option है। और भी कुछ टेक्निक्स होती हैं जो ए प्रायरी एल्गोरिथम की एफिशिएंसी को इम्प्रूव करती हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है clustering algorithm grouping dash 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 data point और ऑब्जेक्ट्स। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं क्लस्टरिंग टेक्निक्स आपने पढ़ी होगी। तो clustering techniques similar data points या सिमिलर एलिमेंट्स को ग्रुपिंग करती है। तो जो सिमिलर टाइप के डेटा पॉइंट्स को या प्रॉपर्टी, जो सिमिलर डेटा पॉइंट्स की प्रॉपर्टी रखते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल मैं आपको बताता हूँ कि जैसे फ्रूट्स हैं तो बहुत सारे फ्रूट्स हैं, तो फ्रूट्स एक बास्केट में बहुत सारे फ्रूट्स को रख दिया है। अब उन फ्रूट्स को उसके कलर के बेसिस पे, उसके साइज़ के बेसिस पे, उसके टेस्ट के बेसिस पे, अलग-अलग जो प्रॉपर्टीज़ हैं फ्रूट्स की उसके बेसिस पे आप उसको क्लस्टरिंग कर सकते हैं, अलग-अलग उसको कैटेगराइज कर सकते हैं। तो इस तरह से क्लस्टरिंग का कॉन्सेप्ट फॉलो होता है। तो यहाँ पर सिमिलरिटी जो ऑप्शन है वो करेक्ट ऑप्शन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है clustering technique are kind of. तो यहाँ पर क्लस्टरिंग टेक्निक किस तरह की होती है? तो यहाँ पर आप देख सकते हैं क्लस्टरिंग एक अनसुपरवाइज लर्निंग है। तो अनसुपरवाइज का मतलब है कि जहाँ पर जो है आउटपुट नहीं दिया जाता है, जहाँ पर आपको क्या मीन्स आपको इन क्या आउटपुट आना है वो नहीं दिया जाता, मीन्स अनलेबल्ड डेटा यूज़ किया जाता है क्लस्टरिंग टेक्निक्स में। तो यहाँ पर अनसुपरवाइज लर्निंग जिसे हम कहते हैं, जो अनलेबल्ड डेटा पर अप्लाई की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है लेबल्ड डेटा यूज्ड बाय। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं लेबल्ड डेटा यूज़ की जाती है सुपरवाइज्ड लर्निंग में। तो यहाँ पर सुपरवाइज लर्निंग मीन्स जहाँ पर एक सुपरवाइज़र होता है जो कि डेटा को सुपरवाइज करता है और इसका क्या आउटपुट आना है पहले से इसमें आउटपुट या लेबल दिया रहता है। तो यहाँ पर label data supervise learning algorithm में यूज़ करते हैं। अनलेबल्ड डेटा यूज्ड बाय, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं unlabelled data use by unsupervised learning. तो अनसुपरवाइज लर्निंग में हम अनलेबल्ड डेटा यूज़ करते हैं, जहाँ पर आपको आउटपुट पता नहीं रहता, आपको डेटा दिया रहता है और आपको आउटपुट पता नहीं रहता कि क्या आउटपुट है, या लेबल नहीं दिया रहता, आपको लेबल या आउटपुट नहीं दिया रहता। तो यहाँ पर आप आस, आपको थोड़ा टफ होता है मीन्स उसको ऑब्जर्वेशन करने में कि डेटा को किस तरह से हम कैटेगराइज करें या किस तरह से क्लस्टरिंग करें। तो क्लस्टरिंग में अनसुपरवाइज्ड लर्निंग का कॉन्सेप्ट फॉलो होता है। तो यहाँ पर अनसुपरवाइज लर्निंग अनलेबल्ड डेटा में आती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है clustering technique have intra cluster distance and inter cluster distance between data points. तो ये वाला क्वेश्चन जो है कई बार ugc NET में आ चुका है और ये वाला क्वेश्चन काफ़ी कंफ्यूजन करता है, तो इसलिए आप इसको बहुत अच्छी तरीके से समझ लीजिए कि जो क्लस्टरिंग में जो इंट्रा क्लस्टर है, इंट्रा क्लस्टर मीन्स लोकल। तो सपोज एक कोई क्लस्टर है और जिसमें बहुत सारे डेटा पॉइंट्स हैं, तो उसको हम कहेंगे इंट्रा क्लस्टर। तो इंट्रा क्लस्टर जो डिस्टेंस है वो मिनिमम होनी चाहिए, मीन्स जो हम हमने क्लस्टर बनाया उसके अंदर जो डेटा पॉइंट्स हैं बहुत सारे, उनके बीच डिस्टेंस मिनिमम होनी चाहिए। तो इंटर क्लस्टर की डिस्टेंस मिनिमम होनी चाहिए एंड इंटर क्लस्टर मीन्स एक क्लस्टर की जो डिस्टेंस है और एक दूसरा क्लस्टर सपोज यहाँ पर है और एक क्लस्टर यहाँ पर, तो इसकी डिस्टेंस जो है मैक्सिमम होनी चाहिए, क्योंकि यदि मैक्सिमम रहेगी तो एक क्लस्टर आसानी से एक उसका दूसरा क्लस्टर हम क्रिएट कर सकते हैं। तो इस तरह से दूसरे क्लस्टर के जो डेटा पॉइंट्स की जो डिस्टेंस है पहले वाले से मीन्स उसकी लार्ज या मैक्सिमम होनी चाहिए। तो इस तरह से जो इंटर क्लस्टर डिस्टेंस है वो मैक्सिमम होना चाहिए। तो यहाँ पर ये वाला क्वेश्चन काफ़ी कंफ्यूजन करता है, तो आप कॉन्सेप्ट क्लियर रखेंगे तो, तो आपको कोई कंफ्यूजन नहीं होगा। तो यहाँ पर मिनिमम आएगा, minimum inter cluster distance and maximum आएगा inter sorry inter cluster minimum आएगा and inter cluster maximum distance आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है movie product recommendation system are an example of. यहाँ पर आपको आसानी से आप यहाँ पर सॉल्व कर सकते हैं इस क्वेश्चन को कि classification, clustering, reinforcement learning, regression, all of the above. तो यहाँ पर आप देख सकते हैं क्लस्टरिंग का कॉन्सेप्ट यहाँ पर फॉलो होता है। इसको मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ रिकमेंडेशन सिस्टम। फॉर एग्जांपल जैसे आप कोई मोबाइल परचेस करते हैं फ्लिपकार्ट या अमेजोन वेबसाइट पे, तो आप कोई एक मोबाइल ओपन करते हैं तो फिर बहुत सारे मोबाइल आपको रिकमेंड करता है आपको बार बार। जैसे आप नेक्स्ट टाइम आप फिर से वेबसाइट खोलेंगे अमेजन की तो आपको ऑलरेडी बहुत सारे मोबाइल्स के अलग अलग ऑप्शंस या अलग अलग मॉडल आपको डिस्प्ले होंगे। तो ये सब रिकमेंडर जो सिस्टम है उसके थ्रू ही मीन्स आपको जो लास्ट टाइम आपने जो सर्चिंग हिस्ट्री है, मीन्स सर्चिंग हिस्ट्री पे वर्क करता है रिकमेंडेशन सिस्टम, कि जो आपने लास्ट टाइम जो भी सर्च किया है तो उसी सर्चिंग के बेसिस पे आपको रिजल्ट डिस्प्ले होते हैं। तो ये सब क्लस्टरिंग वहाँ पर टेक्निक होती है, क्योंकि जो मोबाइल जो प्रॉपर्टी मीन्स मोबाइल टाइप का क्वेश्चन मीन्स आपने जो सर्चिंग की थी तो उसी टाइप की सर्चिंग प्रोडक्ट्स आपको डिस्प्ले होंगे। तो ये सब क्लस्टरिंग की टेक्निक का ही यहाँ पर यूज़ होता है रिकमेंडेशन सिस्टम में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, is the uh, is it possible that assignment of observation to cluster does not change between successive iteration in k means algorithm? तो यहाँ पे आपको uh, जो ऑप्शन दिए हैं yes, no, can not say, none of the above. यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन है यस है। तो के मीन्स में जो असाइनमेंट है वो इटरेशन वो हर बार उसमें करते हैं हम, uh, हर बार उसका के मीन चेंज होता है ताकि uh, उसकी जो एल्गोरिथम की क्लस्टर की क्वालिटी इम्प्रूव होती है, तो हर बार के मीन्स चेंज होता है। और नेक्स्ट लास्ट क्वेश्चन है, which of the following algorithm is most sensitive to outlier. तो यदि आउटलायर को आपको क्लियर समझ में नहीं आता है तो मैं आपको बताता हूँ। इसका आउटलायर का मतलब होता है कि जो हम डेटा यूज़ कर रहे हैं तो उन डेटा में से यदि कोई एक डेटा या कोई एक डेटा पॉइंट की जो वैल्यू है काफ़ी डिफरेंट है बाकी अदर डेटा से। सपोज टेन डेटा है तो टेन डेटा में सपोज जैसे कोई सैलरी की बात करें तो ये कंपनी में जैसे जो एम्प्लॉयज़ है उनकी सैलरी किसी की टेन थाउजेंड से लेकर ट्वेंटी थाउजेंड तक सैलरी है, तो वहाँ पे टेन एम्प्लॉयज़ की हम सैलरी ले लेते हैं। और एक एम्प्लॉय है जिसकी सैलरी फिफ्टी थाउजेंड है, तो यहाँ पर जो फिफ्टी थाउजेंड वाला जो एम्प्लॉय है उसकी वैल्यू काफ़ी डिफरेंट है देन टेन जो हमने डेटा सेट ली उससे। तो इलेवेंथ नंबर का जो एम्प्लॉय है उसकी फिफ्टी थाउजेंड, तो यहाँ पर वो जो फिफ्टी थाउजेंड का जो डेटा है वो उसको हम कहेंगे आउटलायर, क्योंकि वो उसकी जो वैल्यू है काफ़ी डिफरेंट है या काफ़ी लार्ज है देन अदर डेटा पॉइंट्स। तो यहाँ पर जो के मीन्स क्लस्टरिंग एल्गोरिथम का यहाँ पर आउटलायर यहाँ पर प्रॉब्लम होती है, के मीन्स क्लस्टरिंग में यहाँ पर आउटलायर को मोस्ट सेंसिटिव यहाँ पर माना गया है, तो इस प्रॉब्लम को आउटलायर में यहाँ पर किया गया है। तो के मीन्स एल्गोरिथम में यहाँ पर आउटलायर का जो है मोस्ट सेंसिटिव यहाँ पर फॉलो किया जाता है। तो आउटलायर की प्रॉब्लम हम के मिडवाइट से हम फॉलो मीन्स इसको रिमूव करते हैं। आई होप आपको ये पूरा वीडियो क्लियरली समझ में आ गया होगा। फिर भी यदि कोई आपको डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। साथ ही आप कमेंट कर सकते हैं कि आपको ये वीडियो कैसा लगा है। यदि आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। साथ में इस वीडियो के जो MCQ questions हैं उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, में मिल जाएगी, तो वहाँ से आप अपना नॉलेज टेस्ट कर सकते हैं और साथ में आपको वहाँ देखने को मिलेगा कि आप, आपको कितना नॉलेज है, आपको वहाँ पर रिजल्ट भी डिस्प्ले हो जाएगा। और थैंक यू फॉर वॉचिंग, मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में।